जहीं दोस्तो रक्षित खन्ना के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तो आज के जेडों में मैं आपको कुछ इंपोर्टेंट बाते बताऊंगा OROP से रिलेटेड। दोस्तो OROP की सबसे बड़ी डिमांड किसकी थी? ये थी OROJCOS की की OROP को लागू करा जाए। यानि कोई सी भी सरकार आए लेकिन OROP को लागू करे वन रेंग वन पेंशन को। वो इसलिए क्योंकि जो जवान थे वो कम्र उम्र में ही डिस्चार्ड हो जाते थे। उनकी जो कॉलिंग फाइंग सर्विस थी वो इतनी नहीं थी। इस वज़े से जो OROP का जो में मकसद थ वो ता जवानों के लिए, OROP के लिए, JCOs के लिए ताकि वो कम सेवा में पेंशन आने के बाद एक पेंशन समानी करण रूप से ले सके। इकोलाइजेशन रूप से ले सके पेंशन। दोस्तो OROP तो लागू कर दी भारस सरकार ने लेकिन उसका सही बेनिफिट है। कौन ले गया, दोस्तो वो ले गए जारत्तर ओफिसर्स। OROP को जो बेनिफिट मिलना चाहिए था, One Rank One Pension का, वो नहीं मिल पाया। दोस्तो ये हम नहीं कहते हैं कि ओफिसर्स जादा ले गए, One Rank One Pension में, पेंशन। ये आकड़े कह रहे हैं, ये रिपोर्ट्स कह रही हैं। दोस्तो, One Rank One Pension की जो दिमांड थी, वो स्टार्टिंग से चली, बाद में से लागू किया, कई रिपोर्ट्स आई, कई मीठिंग बैटी, लेकिन धीरे धीरे, पेंशन के एकोलाइजेशन का ग्राफ कम होने लगा, डाउन होने लगा, और जब से OROP आई, पेंशन है, लेकिन One Rank, डिफरेंट पेंशन है, अलाग अलाग येर में डिवाइट कर दिया, दोस्तो, आज मैं आपको एक मैसेज समझाऊँगा, और ये मैसेज है, सुबेदार मेजर सापका, जो शेयर हुआ है, इस वीडियो को आप हर एक जगे शेयर कर देजेगा, एक और चीज जोस्तों मैं आपको समझाऊँगा, थर्ट, फोर्थ, फिफ्थ, पे कमिशन की अगर आप रिपोर्ट्स उठा के देखे, तो उस टाइम सिविलियन्स कम पैंशन लेते थे, बलकि ओवार जेसे उसकी पैंशन जादा थी, सिविलियन्स के मुकाबले, लेकिन अब पूरी गं पे स्केल्स के मौट्स देखिए, अब ओर जेसे उसकी पैंशन ना मातकी रह गई है, इतनी घड़ गई है, इतनी घड़ गई है, कि आप उसका अंडाजा भी नहीं लगा सकते हैं, जब से ओर ओपी आई है, जब से एवरेस सिस्टम आया है, जब से और नुकसान हुआ है य वीर नारीज, वीडोस, वेटरेन विल सकसीट वेन दे एक इंडिपेंडेंटली विदाउट ओफिसर्स, यानि जेसियोस, ओर्स, पीबिवार, वीडोस, वीर नारीज, इनको अब स्वतंत्र रहने की जुरत है, किस से ओफिसर्स है, तभी ये सकसेस्फुल सकसीड हो पाएं दोस्तों, 1973 में, OROP को एक अवैद तरीके से घोशित करा गया, किस के द्वारा? श्रीमती इंडरा गांदी जी के द्वारा, जिस से 20% पेंशन कम हो गई, रिड्यूस हो गई, किस की? जेसियोस की, OROs की from entitled 70% and since 1973 onwards, we are getting 50% pension, यानि जो हगदार 70 से 75% pension के थे, वो रिड्यूस होके 20% पे आगई, 1973 के बाद, 50% pension मिल रही है, अगर आप ऑफिसर की pension उठा के देखें, तो इंक्रीज होई 30 से 50% तक 1973 में, and they are enjoying huge payment, और उस टाइम से लेके अभी तक वो फाइदा ले रहे हैं pension पे, एक बड़ा फाइदा, 3. OROP 1973 itself, unconstitutional, एक असवधानिक रूप से OROP को लागू किया गई, we need to scrap OROP 1973 concept immediately by challenging before the Supreme Court, इसलिए OROP 1973 के according, इसको challenge करना चाहिए Supreme Court में, Debate it constituting, यानि इस पे एक debate होनी चाहिए, व्यापक रूप से, इस पे बात होनी चाहिए, आप अपने विचार खुल के रखिए, दोस्तों ये जो problems हैं, ये चली है OROP को लेकर, तो काफी pensioners काफी OR, जैसे उस कहते हैं, कि OROP को बंद करा जाए, OROP को यहाँ पे बंद कर दिया जाए पूरा, हमें one rank one pension नहीं चाहिए, दोस्तों अगर one rank one pension को बंद करा जाता है, तो फिर आप किसके according pension लेंगे, सबसे बड़ी बात, जब OROP में आपको minimum ही फाइदा मिल रहा है, तो आपको maximum फाइदा किस base से मिले, यह सोचने वाली बात होगी, दोस्तों, यह सब बातें कहीं न कहीं आपकी pension में include होती है, यानि आपको पता भी नहीं लगेगा, कि आपके साथ pension पे क्या हो रहा है, तो दोस्तों, यह चीज़े मैंने आपको समझाए, इसकी regarding, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं, तो नीचे आप कर सकते हैं, वीडियो आपको अच्छा लगता है, वीडियो को like करें और दोस्तों, चैनल को subscribe कर सकते हैं, तैंक्यू सो म कर सकते हैं, तैंक्यू समझाए, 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 तैंक्य